Hello Friends, आप सभी का p n sir YouTube channel में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के क्लास ट्वेल्थ के 2013 से लेके 2021 तक पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स जो है, इन सभी क्वेश्चन पेपर में से चैप्टर वाइज क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। हमने मैथमेटिकल लॉजिक इसका वीडियो अपलोड कर रखा है। matrices इस चैप्टर का 2013 से लेके 2015 तक सभी क्वेश्चन पेपर्स के हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को हमने डिस्कस किया है। इस वीडियो में हम 2016 से लेके 2021 तक जो रिमेनिंग क्वेश्चन पेपर्स हैं, तो उन क्वेश्चन पेपर में से matrices इस चैप्टर के हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आने वाला 2022 और 2023 इन दोनों एग्जामिनेशन में 25% सिलेबस आपका मैथमेटिक्स का डिलीटेड रहेगा। तो matrices इस चैप्टर में से रिडक्शन मेथड डिलीट हुआ है, तो ये जो 75% सिलेबस बचा है इसका प्रिपरेशन हमें 2022 और 2023 इन एग्जामिनेशन के लिए करना है। matrices इस चैप्टर 6 मार्क्स का है, तो इस चैप्टर के ऊपर जनरली 2 मार्क्स का एक और 4 मार्क्स का एक, ऐसे दो क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। 2 मार्क्स का क्वेश्चन जनरली ऑर्डर 2 बाय 2 का मैट्रिक्स दिया जाएगा और उसका हमें इनवर्स फाइंड करना है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाएगा। और 4 मार्क्स का जो क्वेश्चन है, आपको वर्ड प्रॉब्लम दिया जाएगा, उस वर्ड प्रॉब्लम को कंडीशन उसमें जो रहेंगे उन कंडीशंस को यूज करके लीनियर इक्वेशंस फॉर्म करना है और फिर उसे सॉल्व करना है बाय इन्वर्जन मेथड, क्योंकि रिडक्शन मेथड तो इस साल डिलीट हुआ है। या फिर आपको लीनियर इक्वेशंस दिए जाएंगे, उन लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना है बाय इन्वर्जन मेथड। तो इस प्रकार के दो क्वेश्चंस आपको 2022 या फिर 2023 इन एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों एग्जाम के लिए ये जो पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स के क्वेश्चंस है, इन्हें डिस्कस करना, इनके सॉल्यूशंस प्रिपेयर करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं, क्योंकि इन वीडियोस को बहुत अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा है, तो बहुत सारे बच्चे कमेंट्स में यही पूछ रहे हैं कि सर इन्हीं प्रकार के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में आ सकते हैं क्या। देखिए फ्रेंड्स, 2013 से लेके 2021 तक जो 17 एग्जामिनेशन हुई है, जो हमारे पास 17 क्वेश्चन पेपर्स है, तो इन 17 क्वेश्चन पेपर्स में इतनी वैरायटी है, तो इसके अलावा इसको छोड़ के और किसी प्रकार का क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में रह ही नहीं सकता, क्योंकि सभी प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ पे कवर हुए हैं। तो मेरा यही कहना है कि आप इन एग्जामिनेशन के लिए इन वीडियोस को अवश्य देखिए। इन वीडियोस में जो क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस हम डिस्कस कर रहे हैं, उन सभी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को अच्छी तरह से प्रिपेयर कीजिए और इन वीडियोस को आपके पूरे फ्रेंड के साथ अवश्य शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियोस आपके पूरे फ्रेंड्स के लिए बहुत यूजफुल है, बहुत फायदेमंद है। क्योंकि अगर इन क्वेश्चंस को आप, इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को आप प्रिपेयर करते हैं तो एग्जामिनेशन में इन्हीं प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। तो इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को आप अच्छी तरह से प्रिपेयर कीजिए। देखिए, मार्च 2016 जो है क्योंकि इसके पहले तो हमने पहले वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया, अब 2016 से लेकर आगे के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे भी देखिए आपको मैट्रिक्स ए दिया है ऑर्डर टू बाई थ्री का, ये मैट्रिक्स ऑर्डर टू बाई थ्री का है, और फिर मैट्रिक्स बी है ये थ्री बाई टू का, और यहाँ पे हमें मैट्रिक्स ए बी का इनवर्स पूछा गया है, ठीक है ना। तो इसके पहले इस, इसके लिए सबसे पहले हमें मैट्रिक्स ए बी फाइंड करना जरूरी है। अब अगर ए टू बाई थ्री का है, बी थ्री बाई टू का है, तो इसका मतलब इसके कॉलम की संख्या और इसके रो की संख्या सेम है, हम दोनों का प्रोडक्ट ले सकते हैं। तो मैट्रिक्स ए बी जो रहेगा ये ऑर्डर टू बाई टू का मैट्रिक्स रहेगा, ठीक है। Now it is one two three one minus two minus three, फिर यहाँ पे रहेगा one minus one one two one minus two, इनका हमें प्रोडक्ट लेना है, ठीक है। Now A B equals to, अब फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है। वन से वन को मल्टीप्लाई किया वन रहेगा, टू से वन को मल्टीप्लाई किया टू मिलेगा, थ्री से वन को मल्टीप्लाई किया थ्री मिलेगा। फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई किया, वन से माइनस वन को मल्टीप्लाई किया माइनस वन, टू से टू को मल्टीप्लाई किया फोर, थ्री से माइनस टू को मल्टीप्लाई किया माइनस सिक्स, ठीक है। अब हम सेकंड रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, one into one one, minus two into one minus two, minus three into one minus three, one into minus one minus one, minus two into two minus four, minus three into minus two plus six. Okay, तो देखिए अब हमारे पास मैट्रिक्स ए बी जो है, मैट्रिक्स ए बी रहेगा one plus two plus three, one plus two three, three plus three six, फिर minus one plus four it is three, three minus six it is minus three. Okay, one minus two it is minus one, minus one minus three minus four. Okay, minus one minus four minus five, minus five plus six it is one. तो इस प्रकार से हमारे पास मैट्रिक्स ए बी रहेगा। अब हम इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं। Determinant of A B equals to determinant of six minus three minus four one. Now determinant of A B equals to इन दोनों का product six into one six minus four into minus three plus twelve, इसे हमें माइनस करना है, minus twelve it is minus six which is not equals to zero. और देयरफॉर हम क्या कहेंगे, ए बी इनवर्स एग्जिस्ट, क्योंकि ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो इसका इनवर्स एग्जिस्ट होगा, ठीक है। अब हमें ए बी इनवर्स फाइंड करना है, उसके लिए हम एडजॉइंट मेथड यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम एडजॉइंट ऑफ ए बी, इस मैट्रिक्स ए बी का एडजॉइंट फाइंड करते हैं। और इसका एडजॉइंट फाइंड करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। क्या करना है, डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है, वन सिक्स, नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं, तो ये रहेगा फोर थ्री। ओके, ये जो मैट्रिक्स ए बी हमारे पास है, इस मैट्रिक्स ए बी में से डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं। फिर इसके बाद हमें फॉर्मूला यूज करना है A in sorry A B inverse. यहाँ पे मैट्रिक्स ए बी है, हमें हमेशा ए लिखने की आदत सी हो गई है, तो यहाँ पे देखिए, लेकिन यहाँ पे ए बी इनवर्स फाइंड करना है। A B inverse equals to one upon determinant of A B into adjoint of A B, ये हमारे पास फॉर्मूला है। Therefore A B inverse equals to क्या रहेगा, देखिए one upon six, okay, minus one upon six.
माइनस वन अपॉन सिक्स, फिर यहाँ पे रहेगा वन थ्री फोर सिक्स। अब हमारा आंसर सही है या नहीं हम चेक कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। इसके फर्स्ट रो से इसके फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, बाहर माइनस वन बाय सिक्स है तो अंतर आपको सिक्स मिलेगा। Six into one six, minus three into four minus twelve, six minus twelve minus six, बाहर माइनस वन बाय सिक्स है। ओके, फिर इसके बाद में सेकंड रो से सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, minus four into three minus twelve, one into six six, minus twelve plus six it is again minus six, बाहर माइनस वन बाय सिक्स है, minus one by six into minus six it is again one. तो इसका मतलब ये जो ए बी इनवर्स हमने फाइंड किया ये हमारा आंसर सही है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ए बी हमने फाइंड किया इसके लिए हमें यहाँ तक के पोर्शन को वन मार्क दिया जाएगा, फिर आगे वाला जो पोर्शन है आंसर तक का इसके लिए वन मार्क रहेगा। तो इस प्रकार से ये टू मार्क्स के क्वेश्चन का सोल्यूशन रहेगा। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। मार्च 2016 में जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछा गया है, the cost of four dozen pencils, three dozen pens and two dozen erasers is rupees sixty. देखिए फ्रेंड्स, अभी तो महंगाई इतनी बड़ी है कि four dozen pencil, three dozen pens और टू डजन इरेजर्स ये रुपीज सिक्सटी में आना पॉसिबल नहीं है। ये मार्च 2016 है, तब महंगाई कम थी, इसलिए उस प्रकार का क्वेश्चन उस टाइम ठीक था। लेकिन अब यहाँ पे, अब अगर आपने सितंबर 2021 का क्वेश्चन पेपर देखा तो उस क्वेश्चन पेपर में यही क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन यहाँ पे the cost of four pencils इस डजन को निकाला गया है। तो cost of four pencils, three pens and two erasers is rupees sixty ऐसा दिया है। वाई? Because तब ये पॉसिबल था, लेकिन अब इतनी महंगाई बढ़ी है कि अब ये पॉसिबल नहीं है। सेम क्वेश्चन देखिए सितंबर 2021 में पूछा गया है, सेम क्वेश्चन, ओके, फोर मार्क्स के लिए, ठीक है ना। अब ये यहां पे भी फोर मार्क्स के लिए हमें पूछा गया है, सिर्फ यहां वहां पे डजन ये वर्ड निकाला दिया गया है, निकाल दिया गया है, ठीक है। हमें क्या दिया है, the cost of four dozen pencil, three dozen pens and two dozen erasers is rupees sixty. फिर उसके बाद में the cost of two dozen pencils, four dozen pens and six dozen erasers is rupees ninety. फिर whereas the cost of six dozen pencils, two dozen pens and three dozen erasers is rupees seventy. Find the cost of each item per dozen by using matrices. ठीक है, देखिए अब यहाँ पे ये वर्ड प्रॉब्लम है। वर्ड प्रॉब्लम में हमें जो पूछा जाता है उसके लिए हम वेरिएबल्स कंसिडर करेंगे। तो जनरली हम वेरिएबल्स कंसिडर करते हैं, तो यहाँ पे भी हम वेरिएबल्स कंसिडर करेंगे। लेट हम क्या कंसिडर करेंगे, देखिए रुपीज यक्स, ठीक है ना, यहाँ पे हम हर एक आइटम का कॉस्ट कंसिडर करते हैं। Okay, let rupees x comma rupees y rupees z be the cost of, okay, a dozen pen, a dozen pencils, पहले पेंसिल्स हैं, कॉमा वन डजन one dozen pens, okay, यहाँ पे अ या फिर वन लिखेंगे, और one dozen erasers, one dozen erasers respectively. यहाँ पे हमने इसका कॉस्ट कंसीडर किया है। पेंसिल का वन डजन पेंसिल का rupees x, one dozen pens का रुपीज वाई और वन डजन पेंसिल का वन डजन इरेजर्स का रुपीज हमने जेड लिया है। Now from given conditions, अब देखिए यहाँ पे जो हमें कंडीशंस दिए गए हैं फ्रॉम गिवन कंडीशंस, ओके। अब देखिए सितंबर 2021 में आपको यहाँ पे लिखना होगा rupees x, rupees y, rupees z be the cost of a pencil, a pen and a eraser respectively, इस प्रकार से लेना होगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे अगर कंडीशंस हम देखते हैं, एक डजन पेंसिल का कॉस्ट हमने वन डजन पेंसिल का कॉस्ट हमने रुपीज एक्स लिया है तो फोर डजन पेंसिल का फोर एक्स होगा, बहुत ही simple, four x plus three y plus two z equal to हमें सिक्सटी मिलेगा। उसी प्रकार से इस कंडीशन में देखिए, ये कंडीशन अगर देखते हैं तो हम two x plus four y plus six z equals to हमें नाइन्टी मिलेगा। चाहे तो आप इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई भी कर सकते हो या फिर डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हो। Whereas the cost of six dozen pencils मतलब six x, two dozen pens मतलब two y and three dozen erasers मतलब थ्री जेड इक्वल्स टू सेवेंटी है, ठीक है। अब इसे, ये लीनियर इक्वेशंस है, इसे अब हमें सॉल्व करना है, तो इसका हम मैट्रिक्स फॉर्म कंसिडर करेंगे। Now the matrix form is, देखिए फ्रेंड इसका मैट्रिक्स फॉर्म रहेगा A x equal to B, where matrix A का वैल्यू देखिए क्या रहेगा। मैट्रिक्स ए जो है इसका वैल्यू रहेगा एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट मतलब फोर थ्री टू, फिर टू फोर सिक्स और सिक्स टू थ्री, ये रहेंगे मैट्रिक्स ए के एलिमेंट्स। फिर यहाँ पे जो मैट्रिक्स एक्स है ये वेरिएबल मैट्रिक्स रहेगा एक्स वाई जेड। फिर यहाँ का जो मैट्रिक्स बी है ये कांस्टेंट टर्म का मैट्रिक्स सिक्सटी, नाइन्टी और सेवेंटी रहेगा, ठीक है। अब इस मैट्रिक्स ए का हमें इनवर्स फाइंड करना रहता है क्योंकि हम यहाँ पे यूज करेंगे इन्वर्जन मेथड, ओके। और आपको दिया जाएगा, देखिए क्वेश्चन में आपको दिया जाएगा by inversion method, why because reduction method तो रिड्यूस हुआ है तो आप यूज नहीं कर सकते, इसलिए वहां पे स्पेशली दिया जाएगा by inversion method. Now determinant of A मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ this matrix, क्या मैट्रिक्स हमारे पास फोर थ्री टू, टू फोर सिक्स और फिर सिक्स टू थ्री, ठीक है ना, ये मैट्रिक्स है, इसका हम डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे। Now determinant of A equals to four into inside the bracket four into three twelve, two minus six twelve. फिर सेकंड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज करना है, इसके रो और कॉलम से एलिमेंट स्किप करना है, two into three it is six, six into six it is thirty six, okay. Plus third वाला एलिमेंट लेते समय साइन चेंज नहीं करना है, इसके रो और कॉलम से एलिमेंट स्किप करना है, two into two four, six into four twenty four. Now determinant of A equals to four into zero minus three into minus thirty ओके, और फिर plus two into minus twenty रहेगा। इसका मतलब determinant of A equals to four into zero zero, ये रहेगा यहाँ पे प्लस नाइन्टी, यहाँ पे मिलेगा minus forty which is equals to fifty not equals to zero. Therefore हम क्या कहेंगे, ए इनवर्स एग्जिस्ट, इसका मतलब इनवर्स एग्जिस्ट होगा। अब ए इनवर्स हम किस प्रकार से फाइंड करेंगे, ए इनवर्स इक्वल्स टू हम लेंगे one upon determinant of A into adjoint of A. यहाँ पे आपको adjoint of A directly find करना है। Now one upon fifty into adjoint of A. अब देखिए एडजॉइंट ऑफ ए हम किस प्रकार से फाइंड करेंगे, ये शॉर्टकट मेथड यूज करेंगे एडजॉइंट ऑफ ए फाइंड करने के लिए। मैं इस पूरे मैट्रिक्स को लिख लेता हूँ, फोर थ्री टू, फिर टू फोर सिक्स और फिर सिक्स टू थ्री। ओके, इस पूरे मैट्रिक्स को मैंने लिख लिया। हम हर क्वेश्चन में इनवर्स फाइंड करने के लिए इसे यूज कर रहे हैं। जो वर्ड प्रॉब्लम या फिर लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने का जो प्रॉब्लम है वहां पे इनवर्स हमें डायरेक्टली फाइंड करना रहता है, एडजॉइंट डायरेक्टली फाइंड करना रहता है, वहां पे पूरे स्टेप्स आपको कैरी ऑन करने की जरूरत नहीं रहती। ठीक है, अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो फर्स्ट वाला रो है ये नीचे कॉपी कर लेना है फोर थ्री टू, फिर सेकंड वाला रो हमें कॉपी कर लेना है टू फोर सिक्स, फिर उसी प्रकार से ये फर्स्ट वाला कॉलम हमें कॉपी कर लेना है फोर टू सिक्स फोर टू, और फिर ये सेकंड वाला कॉलम ये भी हमें कॉपी कर लेना है थ्री फोर टू थ्री फोर। ध्यान दीजिए, ठीक है ना। हमने क्या किया, पहले फर्स्ट रो को कॉपी किया, फिर सेकंड रो को कॉपी किया, फिर फर्स्ट कॉलम को यहाँ पे कॉपी किया, फिर सेकंड कॉलम को कॉपी कर दिया। ठीक है, अब इसे हमें देखिए इस कॉलम को और इस रो को हमें स्किप करना है। अब हमें क्या करना है, पहले दो कॉलम के बारे में सोचेंगे, इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है। Four into three twelve, two minus two into six twelve, twelve minus twelve it is zero. देखिए लेना है वर्टिकल, लिखना है हॉरिजॉन्टल। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, two into two four, three into three nine, four minus nine it is minus five. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, three into six eighteen, four minus two eight, eighteen minus eight it is ten. फिर अब इन दो कॉलम के बारे में हमें सोचना है, इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, six into six thirty six, three into two six, thirty six minus six it is thirty. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, three into four twelve, two into six twelve, twelve minus twelve it is zero. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, two into two four, six into four twenty four, four minus twenty four it is minus twenty. ठीक है, अब हमें लेने हैं इन दो कॉलम को, इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, two into two four, six into four twenty four, four minus twenty four it is minus twenty. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, six into three eighteen, four into two eight, eighteen minus eight it is ten. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, four into four sixteen, two into three six, sixteen minus six it is ten.
तो इस प्रकार से ये यहाँ पे हमें ए इनवर्स मिला है। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा इनवर्स सही है या नहीं हम चेक कर सकते हैं। इसके फर्स्ट रो से इसके फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, बाहर वन अपॉन फिफ्टी है तो आपको अंदर फिफ्टी मिलना चाहिए। बाहर जो भी रहेगा उसका रेसिप्रोकल, बाहर वन अपॉन फिफ्टी है तो अंदर यहाँ पे फिफ्टी मिलना चाहिए, क्योंकि बाहर का वन फिफ्टी और वहाँ का फिफ्टी दोनों का प्रोडक्ट फिर हमें वन मिलेगा। क्योंकि ये दो इनवर्स है एक दूसरे के, इसका मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिलना चाहिए, one zero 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 one zero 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 one. तो हम टोटल एलिमेंट्स को वहाँ पे चेक करने की बजाय हम क्या करेंगे, डायगोनल एलिमेंट्स को चेक करेंगे। First row first column, second row second column, third row third column, इस प्रकार से। ओके, तो देखिए four into zero zero, three into thirty ninety, two into minus twenty forty, ninety minus forty fifty, बाहर वन अपॉन फिफ्टी, आंसर हमें वन मिलेगा। फिर two into minus five minus ten, four into zero zero, six into ten sixty, minus ten plus zero plus sixty it is fifty. फिर six into ten sixty, two into minus twenty forty, sixty minus forty twenty, three into ten thirty. Okay, twenty plus thirty, देखिए सिक्स इंटू टेन सिक्सटी मिल रहा है, two into minus twenty forty मिल रहा है, sixty minus forty twenty, three into ten thirty, twenty plus thirty fifty, बाहर वन अपॉन फिफ्टी आंसर वन मिल रहा है। इसका मतलब हमारा आंसर यहाँ पे सही है और देखिए इनवर्स सही है, ठीक है ना। और देखिए फ्रेंड्स, आपको इनवर्स यहीं पे चेक कर लेना है, हमारा इनवर्स सही है या नहीं ये आपको यहीं पे चेक कर लेना है, ठीक है। अब हम क्या फाइंड करेंगे, हमें पता है इनवर्स एग्जिस्ट हो रहा है, तो ए इनवर्स अगर एग्जिस्ट हो रहा है तो इसके बीच में आप लिख सकते थे, यहाँ पे आप लिख सकते थे या फिर इसके नीचे भी आप लिख सकते हो। देखिए friends, pre multiplying, okay, pre multiplying, pre multiplying by A inverse to A x equal to B, इसको हम प्री मल्टीप्लाई कर, ये ये प्रोसेस आप यहाँ पे भी कर सकते हो, ठीक है ना। अब ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर लिया तो A inverse into A into x equals to A inverse B रहेगा, इसका मतलब I x equals to A inverse B मिलेगा। I x equals to A inverse B, इसका मतलब एक्स इक्वल्स टू रहेगा ए इनवर्स बी, क्योंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स से किसी भी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो मैट्रिक्स में तो चेंज नहीं होगा। X equals to A inverse B, और इसे कहेंगे हम suppose first. Okay, put put A inverse फिर एक्स फिर बी इन इक्वेशन फर्स्ट, इस इक्वेशन में हम सब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हालांकि हमने यहीं पे इसे कंसिडर किया तो यहाँ इस इक्वेशन फर्स्ट भी आपको देने की जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, put A A inverse x और बी, इन सभी के वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक्स का वैल्यू हमारे पास है x y z, now this is equals to A inverse का value one upon fifty into A inverse, A inverse is zero minus five ten, okay, thirty zero thirty zero minus twenty, फिर यहाँ पे माइनस ट्वेंटी टेन टेन रहेगा, और फिर यहाँ लेना है हमें कॉलम मैट्रिक्स, और कॉलम मैट्रिक्स बी वाला लेना है, क्या है सिक्सटी नाइन्टी सेवेंटी, सिक्सटी नाइन्टी और सेवेंटी।
ठीक है ना। अब यहाँ पे हम कॉलम मैट्रिक्स लेंगे X Y Z. Now this is equals to one by fifty into first row से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, zero into sixty zero mine ये zero minus five into ninety minus four hundred fifty, ten into seventy seven hundred रहेगा। ओके, फिर उसी प्रकार से अब ये सेकंड रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, thirty into sixty, three into six eighteen, फिर ऊपर के दो zero eighteen hundred, zero into ninety it is zero, फिर minus twenty into seventy it is minus fourteen hundred मिलेगा, टू इंटू सेवन फोर्टीन ऊपर के दो जीरो। फिर माइनस ट्वेंटी से सिक्सटी को मल्टीप्लाई करना है तो ये माइनस ट्वेल्व हंड्रेड मिलेगा, six into two twelve. Okay, ten into ninety it will be nine hundred और ten into seventy it will be seven hundred. तो इस प्रकार से देखिए X Y Z equal to one by fifty और मैट्रिक्स में हमें क्या मिलेगा देखिए, minus four hundred fifty plus seven hundred it will be two hundred fifty. ठीक है, eighteen hundred minus fourteen hundred ये यहाँ पे मिलेगा हमें four hundred, nine hundred plus seven hundred sixteen hundred, minus twelve hundred plus sixteen hundred it is again here four hundred. तो देखिए अब हमारे पास यहाँ पे आंसर रहेगा फाइव एट एट। अगर फिफ्टी से आप टू हंड्रेड फिफ्टी को डिवाइड करते हैं तो फाइव मिलेगा, फिफ्टी से फोर हंड्रेड को डिवाइड करते हैं तो एट मिलेगा, फिफ्टी से फोर हंड्रेड को डिवाइड करते हैं तो एट मिलेगा। Now by equality of matrices, by equality of matrices, अगर इन दो मैट्रिक्स को हम इक्वल लेते हैं तो हमें x का वैल्यू फाइव मिल रहा है, y का वैल्यू एट है और z का वैल्यू भी कितना है, एट है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, ध्यान दीजिए, अब हमें फाइनल रिजल्ट यहाँ पे लिखना है। क्या है फाइनल रिजल्ट, हमें क्या फाइंड करना था, cost of each item per dozen. तो हम यहाँ पे लिखेंगे the cost of one dozen, क्या सबसे पहले है पेंसिल्स, फिर उसके बाद में है पेन्स, फिर उसके बाद में है इरेजर्स, इज रुपीज़ क्या है five comma rupees eight comma rupees eight respectively. ये रहेगा इसका आंसर, क्योंकि सबसे पहले हमने क्या कंसिडर किया था, cost of one dozen pencils, फिर उसके बाद में लिया था पेन्स और फिर उसके बाद में लिया था इरेजर्स। तो पेंसिल का कॉस्ट वन डजन पेंसिल का cost rupees five, one dozen pen का कॉस्ट रुपीज़ एट और वन डजन इरेजर्स का कॉस्ट यहाँ पे रहेगा रुपीज़ एट। ठीक है, सेम क्वेश्चन आपको सितंबर 2021 एग्जामिनेशन में भी पूछा गया है। ओके, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। जुलाई 2016 में जो हमें टू मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान दीजिए, यह है ऑर्डर टू का मैट्रिक्स और इसका यहाँ पे हमें इन्वर्स फाइंड करना है बाय एडजॉइंट मेथड। बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम समय में इसका हम सोल्यूशन यहाँ पे लिख सकते हैं। Look here, A equals to हमारे पास है टू माइनस थ्री थ्री फाइव। फिर इस मैट्रिक्स का हम डिटर्मिनेंट लेते हैं, determinant of A equals to determinant of two minus three three five. फिर determinant of A equals to रहेगा इन दोनों का प्रोडक्ट टेन, इन दोनों का product minus three, three into sorry three into minus three minus nine, minus minus ये plus nine, now this is equals to nineteen which is not equals to zero. ठीक है ना, इसी प्रकार का दिया है। ओके, ओके, अब देखिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो 19 है, इसका मतलब नॉन जीरो है, इसका मतलब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, इसका मतलब ए इनवर्स यहाँ पे एग्जिस्ट होता है। अब हमें फाइंड करना है एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है ना। एडजॉइंट ऑफ ए जब ऑर्डर टू बाई टू के मैट्रिक्स का हमें फाइंड करना रहता है, बहुत ही ईजी है। डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है, नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं, तो ये रहेगा इसका एडजॉइंट। डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है, नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करना है, फाइव थ्री माइनस थ्री टू इस प्रकार से रहेगा। ओके, अब हमें ए इनवर्स का फॉर्मूला लेना है। A inverse equals to one upon determinant of A into adjoint of A. इसका मतलब A inverse equals to one upon nineteen, adjoint of A is five three minus three two, इस प्रकार से यहाँ पे रहेगा A inverse, one upon nineteen five three minus three two. अब बहुत ही इजीली हम इसे चेक भी कर सकते हैं। फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, बाहर 19 है, वन अपॉन नाइनटीन है तो अंदर आपको 19 मिलना चाहिए। Two into five ten, minus three into minus three plus nine, ten plus nine ten nineteen, मतलब बाहर वन अपॉन नाइनटीन है, one upon nineteen into nineteen it will be one. Second row का सेकंड कॉलम के साथ प्रोडक्ट लीजिए, three into three nine, five into two ten, nine plus ten nineteen, बाहर वन अपॉन नाइनटीन है, आंसर अगेन वन। तो इसका मतलब ये इनवर्स जो हमने यहाँ पे फाइंड किया ये सही है। देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद का जो फोर मार्क्स का क्वेश्चन है इस जुलाई 2016 में पूछा गया। ऑलरेडी जो हमने मार्च 2016 में क्वेश्चन सॉल्व किया है इरेजर, पेन्स और पेंसिल का, वही क्वेश्चन जुलाई 2016 में भी रिपीट हुआ है। तो उसका सॉल्यूशन अब यहाँ पे हम कंसिडर नहीं, नहीं लेते हैं क्योंकि जस्ट हमने इसके पहले ही उसे सॉल्व किया है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। मार्च 2017 में हमें यहाँ पे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा गया है। ये मैट्रिक्स है और इस मैट्रिक्स का यहाँ पे हमें इनवर्स फाइंड करना है। या तो आप ऑप्शन लेके भी चेक कर सकते हो या फिर बहुत इजीली इसका हम इनवर्स भी फाइंड कर सकते हैं। देखिए A inverse equals to formula है one upon determinant of A into adjoint of A. तो इसका जो डिटर्मिनेंट रहेगा, ध्यान दीजिए, इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, minus one into two minus two, okay, minus three into five minus fifteen minus minus plus fifteen minus two plus fifteen it is thirteen. तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए थर्टीन मिल रहा है। फिर ये डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है, माइनस वन टू, ये जो है इसे टू माइनस वन इस प्रकार से लिखना है एडजॉइंट लेते समय। और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं तो ये रहेगा थ्री माइनस फाइव, क्योंकि माइनस थ्री का साइन प्लस थ्री होगा और प्लस फाइव का साइन माइनस फाइव हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए ए इनवर्स का यहाँ पे वैल्यू रहेगा one upon thirteen two minus five three minus one. अब ये इस प्रकार का आंसर हमें किस ऑप्शन में दिख रहा है, देखिए ध्यान दीजिए, यही आंसर ऑप्शन ए ही है। तो आपको क्वेश्चन आंसर पेपर में सिर्फ इतना ही लिखना है, क्वेश्चन नंबर देना है, फिर क्वेश्चन नंबर का आपको जो ऑप्शन देना है ये ऑप्शन लिखना है, फिर वन अपॉन थर्टीन, ओके, फिर हमें क्या लिखना है two minus five three minus one, बस इतना ही आपको आंसर पेपर में लिखना है। एक्सप्लेनेशन वहां पे देने की जरूरत नहीं है जब आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व कर, सॉल्व करना रहता है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।
Question number two method of reduction का प्रॉब्लम है, लेकिन इस साल मेथड ऑफ रिडक्शन डिलीट है, तो इसकी जगह हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे मेथड ऑफ इन्वर्जन से, मतलब मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करके इन इक्वेशंस को हम सॉल्व करेंगे। फोर मार्क्स का क्वेश्चन है। ओके, देखिए यहाँ पे जो इक्वेशंस हमारे पास है, इक्वेशन है x minus y plus z equals to four, two x plus y minus three z equals to zero, x plus y plus z equals to two. ठीक है, एक बार मुझे इक्वेशन चेक करने दीजिए। ओके, सही लिखे है मैंने। अब देखिए मैं इसका मैट्रिक्स फॉर्म लिखूंगा। Now the matrix form is, matrix form is, देखिए इसका मैट्रिक्स फॉर्म क्या है रहेगा, ए एक्स इक्वल टू बी। तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स ए है, ध्यान दीजिए ये मैट्रिक्स ए है, मैट्रिक्स ए मतलब एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट्स। ठीक है, मैट्रिक्स ए रहेगा वन माइनस वन वन, फिर two one minus three, x Y Z के कोएफिशिएंट्स लिखने हैं, और फिर वन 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 इस प्रकार से। Now determinant of A equals to determinant of one minus one one, two one minus three, one one one. इसका अब हमें डिटर्मिनेंट फाइंड करना है। Now determinant of A equals to, देखिए ध्यान दीजिए, one into inside the bracket, इन दोनों का प्रोडक्ट वन, इन दोनों का product minus three minus minus plus three. फिर सेकंड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज करना है, माइनस वन की जगह यहाँ पे लिखेंगे हम प्लस वन, माइनस वन की जगह प्लस वन। फिर इन दोनों का प्रोडक्ट टू और इन दोनों का product minus three minus minus plus three हो जाएगा। ठीक है ना। फिर इसके बाद में थर्ड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज नहीं करना है, प्लस वन लेंगे। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, तो ये रहेगा two minus one. Now determinant of A equals to one into four plus one into five plus one into one, इस प्रकार से रहेगा। ठीक है ना, बहुत ही सिंपल है। क्या करना है, जब देखिए आप इसे लेते हो तो इसके रो और कॉलम के एलिमेंट स्किप करना है, इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है। सेकंड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज करना है, फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है। फिर थर्ड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज नहीं करना है, फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है। बहुत ही सिंपल है। Now it will be, देखिए determinant of A equals to क्या रहेगा, फिर four plus five plus one, मतलब ये रहेगा ten which is not equals to zero and therefore हम क्या कहेंगे, ए इनवर्स एग्जिस्ट। अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट होता है तो हम यहाँ पे pre multiplying, okay, pre multiplying by A inverse two, किसे मल्टीप्लाई करना है, ए एक्स इक्वल टू बी को। अगर इसे प्री मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मिलेगा A inverse into A into x equals to A inverse B. A inverse into A मतलब I, I x equals to ये रहेगा ए इनवर्स बी, और I x equals to A inverse B, इसका मतलब एक्स इक्वल्स टू रहेगा ए इनवर्स बी, क्योंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, किसी भी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे अगर कन्फर्मेबल है तो वहां पे वही मैट्रिक्स हमें आंसर मिलेगा, तो x equals to A inverse B, और इसे कहेंगे हम इक्वेशन फर्स्ट।
अब इसमें हमें ए इनवर्स का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। एक्स पता है, बी पता है, ए इनवर्स पता नहीं, ए इनवर्स हम फाइंड करेंगे। अब ये ए इनवर्स फाइंड करने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे one upon determinant of A into adjoint of A. इसका मतलब A inverse equals to one upon ten determinant of A. अब हमें फाइंड करना है एडजॉइंट ऑफ ए। देखिए friends, adjoint of A find करने के लिए हम यहाँ पे शॉर्टकट मेथड यूज करेंगे, ठीक है। अब किस प्रकार से एडजॉइंट ऑफ फाइंड करना है, देखिए मैं इस मैट्रिक्स को यहाँ पे लिख लेता हूँ वन माइनस वन वन, फिर टू वन माइनस थ्री और फिर वन वन वन। ओके, अब इसी रो को मैं नीचे कॉपी कर, देखिए मैंने पूरे मैट्रिक्स को लिख लिया one minus one one two one minus three one one one. अब इसे मैं नीचे कॉपी कर लेता हूँ one minus one one two one minus three, ठीक है ना। मैंने फर्स्ट रो को नीचे कॉपी कर लिया, फिर सेकंड रो को नीचे कॉपी कर लिया। अब फर्स्ट कॉलम को उधर कॉपी कर लेता हूँ वन टू वन वन टू, फिर सेकंड कॉलम को कॉपी कर लेता हूँ, फिर ये रहेगा minus one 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 minus one one. अब हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, अब हमें यहाँ का फर्स्ट कॉलम और फर्स्ट रो को स्किप कर देना है। अब हम क्या करेंगे, अब इन दो कॉलम के बारे में सोचते हैं, ठीक है। देखिए इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, वन, फिर ये minus three minus minus plus three, one plus three मतलब ये मिलेगा यहाँ पे हमें फोर। अब हमें लेना है वर्टिकल लेकिन लिखना है हॉरिजेंटल। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करते हैं तो आंसर हमें टू मिलेगा। One into one one minus one into one minus one minus minus plus one one plus one two. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, three minus one three minus one मतलब टू। फिर अब इन दो कॉलम के बारे में हम सोचते हैं, फिर अब इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, minus three minus two it will be minus five, ये रहेगा यहाँ पे माइनस फाइव। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है तो ये हमें यहाँ पे मिलेगा जीरो। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, two minus minus three two plus three two plus three मतलब ये रहेगा फाइव। फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, two minus one it will be one. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, it will be minus two. फिर इन दोनों के प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, one plus two one plus two मतलब यहाँ पे रहेगा थ्री। अब ये हमारा आंसर सही है या नहीं, इनवर्स सही है ना, हम यहीं पे इसे चेक करना है। क्या करेंगे, देखिए इसके फर्स्ट रो से इसके फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे। बाहर वन अपॉइंट टेन है तो ये फर्स्ट रो और ये फर्स्ट कॉलम, इसका प्रोडक्ट हमें टेन मिलना चाहिए। One into four four, minus one into minus five plus five, four plus five nine, one into one plus one into one one, nine plus one ten. इसका मतलब यहाँ पे बाहर यहाँ पे हमें टेन प्रोडक्ट मिल रहा है, बाहर वन अपॉइंट टेन है तो आंसर यहाँ पे वन आएगा। अब सेकंड रो से सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं, two into two four, one into zero zero, minus three into minus two plus six, four plus six ten, बाहर वन अपॉइंट टेन है, आंसर वन मिलेगा। फिर थर्ड रो से थर्ड कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं, one into two two, one into five five, one into three three, two plus five plus three it is again ten, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हमें मिलेगा वन। तो इस प्रकार से देखिए हमने यहाँ पे ए इनवर्स फाइंड किया है। ओके, अब हमें इस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है, पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, इसे हम इक्वेशन फर्स्ट में सब्स्टिट्यूट करेंगे।
What is equation first? यहाँ पे एक्स वाई जेड, एक्स का वैल्यू है, फिर ए इनवर्स का जस्ट हमने वैल्यू फाइंड किया है one by ten, four two two, minus five zero five, one minus two three. और फिर यहाँ पे लेना है हमें मैट्रिक्स बी। मैट्रिक्स बी देखिए यहाँ पे रहेगा, मैट्रिक्स बी हमने लिखा है, मैंने मैट्रिक्स ए, यहाँ पे मैट्रिक्स एक्स लिखना ज़रूरी था, नहीं लिखा है, मैं लिख देता हूँ एक्स वाई जेड। और फिर यहाँ पे लिखेंगे मैट्रिक्स बी, मैट्रिक्स बी हमारे पास है फोर ज़ीरो टू, ठीक है। तो यहाँ पे मैट्रिक्स बी हम कंसिडर करेंगे फोर ज़ीरो टू। अब इनका जस्ट हमें प्रोडक्ट लेना है, ठीक है ना। देखिए ये तो आपको अब समझ में आ गया कि हमने हमने शॉर्टकट मेथड यूज़ किया एडजॉइंट फाइंड करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको एडजॉइंट फाइंड करना रहता है, आप कौन सा मेथड यूज करोगे इस ये इसके ऊपर इसके मार्क्स नहीं डिपेंड रहता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे अगर फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को हम मल्टीप्लाई करेंगे, now X Y Z here one upon ten, फिर अब हमें क्या करना है, फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, four into four it will be sixteen, two into zero zero और टू इंटू टू फोर, तो ये sixteen plus zero plus four मिलेगा। अब सेकंड रो से सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं, minus five into four it is minus twenty, zero into zero zero और five into two it will be ten, तो ये मिलेगा टेन। हमने क्या किया देखिए सेकंड रो से इस फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई किया, one into four it is four, minus two into zero it is zero, okay, और three into two it is six, ठीक है ना। तो इस प्रकार से रहेगा one into four four, minus two into zero zero, three into two six. अब देखिए यहाँ पे जो कॉलम मैट्रिक्स है X Y Z, now this is equals to one by ten, तो यहाँ मिलेगा हमें ट्वेंटी माइनस टेन और टेन, ठीक है ना। अगर मल्टीप्लाई करते हैं वन बाय टेन से अंदर के हर एक एलिमेंट को, इसका मतलब टेन से डिवाइड करते हैं तो ये मिलेगा two minus one one. Now by equality of matrices, by equality of matrices क्या मिलेगा हमें, x equals to two, y equals to minus one and z equals to one. अब देखिए ये तीनों वैल्यूज तीनों इक्वेशन को इन्होंने सेटिस्फाई करना ही चाहिए अगर हमारा आंसर सही है तो। टू, फिर यहाँ पे minus one minus minus plus one, two plus one three, three plus one four, ये ये सेटिस्फाई कर रहा है। Two into two four, minus one four minus one three, three into one three, three minus three zero, फिर यहाँ पे two minus one one, one plus one two. तो इस प्रकार से देखिए एक्स वाई जेड ये तीनों भी वैल्यू इन तीनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, इसका मतलब हमारा आंसर सही है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। जुलाई 2017 में हमें एमसीक्यू पूछा गया है, यहाँ पे ऑर्डर टू का मैट्रिक्स दिया है और इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना है। देखिए बहुत ही ईजी इसका इनवर्स है। नाउ इनवर्स फाइंड करने का जो मेथड है बहुत ईजी है। देखिए हम ए इक्वल्स टू कंसिडर करते हैं वन माइनस वन टू थ्री, तो ए इनवर्स इक्वल्स टू हमारे पास है one upon determinant of A into adjoint of A formula. इसका मतलब वन अपॉन, अगर डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे one into three three, two into minus one minus two minus minus plus two, three plus two मतलब फाइव, अब इसका जो एडजॉइंट रहता है बहुत ईजी है, डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है थ्री वन और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं माइनस टू वन। देखिए इस प्रकार का आंसर हमें कहाँ पे दिख रहा है, three one okay minus two one, three one minus two one, ये ऑप्शन बी में दिख रहा है, one by five three one minus two one. Okay, तो यहाँ का क्वेश्चन नंबर वन का आंसर रहेगा option B one by five three one minus two one. आपको आंसर पेपर में सिर्फ इतना ही लिखना है, एक्सप्लेनेशन आपको वहां पे देने की कुछ जरूरत नहीं जब भी आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। जुलाई 2017 में जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे मैट्रिक्स ए दिया है और वेरीफाई करना है A into adjoint of A equals to determinant of A into I. Okay, देखिए सबसे पहले हम डिटरमिनेंट एक बार फाइंड कर लेते हैं। Now matrix A हमारे पास है one minus one two three zero minus two one zero three, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट ऑफ ए मतलब इस मैट्रिक्स का हमें डिटर्मिनेंट लेना है one minus one two three zero minus two one zero three. Now determinant of A equals to, अब देखिए one into inside the bracket, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो ही रहेगा, जीरो माइनस जीरो। सेकंड एलिमेंट लेते समय साइन चेंज करना है, माइनस का साइन प्लस लिया है, three into three it will be nine, one into minus two minus two minus minus ये प्लस टू मिलेगा, फिर plus two into inside the bracket, इन दोनों की प्रोडक्ट से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करना है, मतलब जीरो माइनस जीरो रहेगा। तो इसका मतलब determinant of A equals to ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, नाइन प्लस टू यहाँ पे मिलेगा eleven which is not equals to zero. ठीक है, यहाँ पे तो इन्वर्स नहीं फाइंड करना है हमें, हमने डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू फाइंड किया है। Now look here, अब यहाँ पे हमें determinant of A into I का वैल्यू फाइंड करना है। Okay, determinant of A into I मतलब एलेवन इंटू ये रहेगा one zero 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 one zero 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 one, मतलब determinant of A into I का वैल्यू हमें मिल रहा है eleven zero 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 eleven zero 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 eleven. ठीक है ना, ये रहेगा determinant of A into I का वैल्यू। चलिए इसे कहते हैं हम फर्स्ट। अब हम फाइंड करेंगे adjoint of A. Adjoint of A find करने के लिए कोफैक्टर्स फाइंड करने पड़ेंगे, ए वन वन, फिर उसके बाद ए वन टू, फिर उसके बाद में ए वन थ्री, फिर उसके बाद A two one, A two two, A two three, फिर उसके बाद में A three one, A three two और ए थ्री थ्री। ये कोफैक्टर सब यहाँ पे हमें फाइंड कर लेने हैं। ठीक है, और बहुत ही ईजी वे में इसे हम फाइंड करेंगे। ए वन वन मतलब माइनस वन का पावर वन प्लस वन टू, फिर यहाँ पे लेना है हमें यम वन वन, फिर यहाँ माइनस वन का पावर थ्री, क्योंकि इन दोनों का सम हम पावर में लेते हैं, फिर इसके साथ लेना है माइनर यम वन टू, यहाँ पे माइनस वन का पावर फोर, इसके साथ में लेना है यम वन थ्री, यहाँ पे माइनस वन का पावर थ्री, इसके साथ में लेना है एम टू वन, यहाँ पे माइनस वन का पावर फोर, इसके साथ में लेना है एम टू टू, यहाँ पे माइनस वन का पावर फाइव, इसके साथ में लेना है एम टू थ्री, यहाँ पे माइनस वन का पावर फोर मिलेगा, थ्री प्लस वन ये रहेगा फोर।
ठीक है ना, थ्री प्लस वन फोर। फिर इसके साथ में लेना है हमें एम थ्री वन, फिर यहाँ पे माइनस वन का पावर फाइव, यहाँ पे लेना है इसके साथ में एम थ्री टू, यहाँ पे माइनस वन का पावर सिक्स, इसके साथ में लेना है एम थ्री थ्री। ये सभी माइनस हमने कंसिडर किया है। माइनस वन का पावर टू मतलब ये प्लस वन हो जाएगा। देखिए जब भी माइनस वन का पावर इवन रहेगा प्लस वन, ऑड रहेगा माइनस वन, तो इसका आंसर रहेगा माइनस वन, यहाँ पे ये वन, यहाँ पे माइनस वन, फिर से यहाँ पे वन, फिर ये यहाँ पे माइनस वन, फिर यहाँ पे प्लस वन, फिर यहाँ पे माइनस वन और फिर यहाँ पे प्लस वन, इस प्रकार से रहेगा, ठीक है ना। अब इसको हमें एम वन वन लेना है, मतलब first row first column skip करना है, first row first column. Minor लेना है मतलब उस रो, ये पहला एलिमेंट रो के लिए, दूसरा एलिमेंट कॉलम के लिए, तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को स्किप कीजिए। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को स्किप किया तो यहाँ पे आपको जीरो मिलेगा, इट विल बी जीरो. फिर आप सेकंड रो फर्स्ट कॉलम को, सेकंड रो देखिए second row sorry first row second column को स्किप करना है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को स्किप किया, three into three nine, one into minus two, तो इट विल बी नाइन, ये रहेगा नाइन प्लस टू, मतलब आंसर मिलेगा हमें माइनस एलेवन, ठीक है ना। फिर इसके बाद में देखिए, फिर इसके बाद हमें लेना है एम वन थ्री, मतलब फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को स्किप करना है। फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को स्किप किया तो इसका प्रोडक्ट हमें आंसर जीरो ही मिलेगा, वन इंटू जीरो मतलब इट विल बी जीरो. अब हमें सेकंड रो फर्स्ट कॉलम को एम टू वन मतलब सेकंड रो फर्स्ट कॉलम को स्किप करना है, सेकंड रो को स्किप करना है, फर्स्ट कॉलम को स्किप करना है, ये सेकंड रो और ये फर्स्ट कॉलम, इसको इसको हमने अगर स्किप किया, सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम को स्किप किया तो minus one into three minus three, zero into two zero, now it will be minus three minus zero, मतलब आंसर मिलेगा हमें थ्री, ठीक है ना। फिर इसके बाद सेकंड रो सेकंड कॉलम को स्किप करना है, सेकंड रो को स्किप करना है, सेकंड कॉलम को स्किप करना है, इन दोनों का प्रोडक्ट थ्री, इन दोनों का product two, it will be three minus two, मतलब आंसर मिलेगा हमें वन। फिर अब हमें सेकंड रो थर्ड कॉलम को स्किप करना है, सेकंड रो थर्ड कॉलम को स्किप किया तो ये जीरो मिलेगा और ये माइनस वन, तो ये हो जाएगा जीरो प्लस वन। ओके, देखिए हमने क्या किया, अब सेकंड रो और थर्ड कॉलम को स्किप किया, zero plus one, zero plus one मतलब वन, वन इंटू माइनस वन मतलब माइनस वन। अब हमने अब हमें थर्ड रो फर्स्ट कॉलम को स्किप करना है, minus one into minus two two, two minus zero हो जाएगा, ये टू माइनस जीरो मतलब आंसर मिलेगा हमें टू, ठीक है। फिर अब हमें थर्ड रो, देखिए थर्ड रो सेकंड कॉलम को स्किप करना है, थर्ड रो सेकंड कॉलम को स्किप किया, थर्ड रो सेकंड कॉलम को स्किप किया तो ये माइनस टू और ये माइनस सिक्स मिलेगा, माइनस टू माइनस सिक्स मतलब माइनस एट, तो ये हो जाएगा प्लस एट, ठीक है ना। फिर अब हमें थर्ड रो थर्ड कॉलम को थर्ड रो थर्ड कॉलम को स्किप किया तो जीरो, ये माइनस माइनस प्लस थ्री, देखिए ये हो जाएगा zero plus three, zero plus three मतलब थ्री, तो ये मिलेगा हमें थ्री। अब हम फाइंड करते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, ध्यान दीजिए adjoint of A equals to रहता है A one one, A one two, A two one, sorry A one three, ठीक है ना। फिर उसके बाद में A two one, A two two, A two three, फिर इसके बाद में लेना है हमें A three one, A three two और ए थ्री थ्री, और इसका लिखना है ट्रांसपोज। मतलब ये रहेगा adjoint of A equals to, ध्यान दीजिए ये, ये अब यहाँ पे हम एलिमेंट ये जो वैल्यू है वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, तो वैल्यूज रहेंगे zero minus eleven zero, zero minus eleven zero, three one three one minus one, फिर two eight three, two eight three और इसका लेना है हमें ट्रांसपोज। इसका मतलब adjoint of A equals to रहेगा zero minus eleven zero, three one minus one और फिर ये टू एट थ्री, ये हुआ इसका ट्रांसपोज। अब हमें A into adjoint of A लेना है। A into adjoint of A मतलब matrix A into adjoint of A. What is matrix A? Matrix A is one minus one two, one minus one two, फिर थ्री जीरो माइनस टू, फिर वन जीरो थ्री। इसका प्रोडक्ट किसके साथ लेना है? एडजॉइंट ऑफ ए के साथ। What is adjoint of A? It is zero three two minus eleven one eight zero minus one three, ठीक है। Now A into adjoint of A equal to, अब देखिए इसका हमें प्रोडक्ट लेना है, one into zero zero, minus one into minus eleven plus eleven, two into zero zero, मतलब ये हो जाएगा, ठीक है ना, मैं थोड़ा सा इसको इधर लिखता हूँ। Now this is equals to, ये हो जाएगा zero plus eleven plus zero. First row से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई किया, अब फर्स्ट रो से सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं, one into three three minus one minus one into one minus one, two into minus two minus two, three minus one minus two, ठीक है, थ्री माइनस वन माइनस टू, इसका मतलब ये यहाँ पे हमें जीरो ही मिलेगा। फिर आप थर्ड रो से थर्ड कॉलम को, सॉरी फर्स्ट रो से थर्ड कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं तो two minus eight plus six मिलेगा। फिर अब सेकंड रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, three into zero zero, zero into minus eleven it will be zero, फिर minus two into zero it is zero. अब सेकंड रो से फर्स्ट सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, three into three nine, zero into one zero, minus two into minus one plus two. फिर अब सेकंड रो से थर्ड कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, three into two six, zero into eight zero, minus two into three minus six. फिर अब ये हो गया सेकंड रो का। अब थर्ड रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, one into zero zero, zero into minus eleven zero, three into zero is zero, फिर one into three is three, zero into one is zero, three into minus one is minus three. फिर थर्ड रो से थर्ड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, one into two is two, zero into eight is zero, three into three is nine. तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पे हमारे पास रहेगा अब ये एलिमेंट मिलेंगे हमें eleven zero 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 eleven zero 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 eleven और इसे कहेंगे हम सेकंड। देखिए फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट में जो वैल्यू हमें मिला है वही सेकंड में वैल्यू मिल रहा है। Determinant of A into I का जो वैल्यू था वही A into adjoint of A का वैल्यू है। तो from first and second, from first and second हम क्या कह सकते हैं, A into adjoint of A equals to determinant of A into I। और ये बेसिक प्रॉपर्टी है। जिस प्रकार से A into adjoint of A equals to determinant of A into I है, उसी प्रकार से adjoint of A into A, देखिए ये भी ट्रू है, adjoint of A into A equals to determinant of A into I। और इसके ऊपर आपको MCQ as a MCQ multiple choice question भी पूछा जा सकता है। एमएसटी सीईटी में भी इस प्रकार का क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। ये बेसिक प्रॉपर्टी है, A into adjoint of A, adjoint of A into A equals to determinant of A into I। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। 2018 में जो ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, यहाँ पे हमें दिए हुए मैट्रिक्स का एडजॉइंट फाइंड करना है। बहुत ही सिंपल है। देखिए ये जो मैट्रिक्स ए है इसका एडजॉइंट हमें फाइंड करना है सपोज, तो इसका एडजॉइंट जो रहेगा, इन डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज करना है। ये टू वन है तो वन टू लिखेंगे, और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के साइन चेंज करने हैं, मतलब फोर की जगह माइनस फोर और माइनस थ्री की जगह plus three. Non diagonal elements के हमने साइन चेंज कर लिए और डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज कर लिया, नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के हमने साइन चेंज कर लिए। देखिए ये इस प्रकार का आंसर आपको ऑप्शन ए में दिखेगा, वन थ्री माइनस फोर टू। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर ऑप्शन ए रहेगा और ऑप्शन ए हमारे पास है one three minus four two, ये रहेगा इसका आंसर। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। मार्च 2018 में जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे हमें मैट्रिक्स दिया है और इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना है by using elementary row transformation. Four marks के लिए क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इस मैट्रिक्स ए को कंसीडर करते हैं, one two minus two minus one three zero zero minus two one. ठीक है, अब इस मैट्रिक्स का हमें डिटर्मिनेंट फाइंड करना है, इनवर्स एग्जिस्ट होता है या नहीं ये वेरीफाई करना पड़ेगा सबसे पहले। Now one two minus two minus one three zero zero minus two one, इसका डिटर्मिनेंट हमें फाइंड करना है। Now determinant of A equals to one into inside the bracket, इन दोनों का प्रोडक्ट थ्री, फिर यहाँ पे minus zero minus two into इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस वन, इन दोनों का प्रोडक्ट ये minus zero minus two into इन दोनों का प्रोडक्ट प्लस टू, फिर ये यहाँ पे माइनस जीरो। इसका मतलब determinant of A equal to देखिए क्या रहेगा, three minus zero three, one into three is three, minus two into minus one, यहाँ पे ये प्लस टू मिलेगा, minus two into two it will be minus four, three plus two five, five minus four one, which is not equals to zero, and therefore यहाँ पे हम कह सकते हैं ए इनवर्स एग्जिस्ट।
ओके, अब एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन यूज करना है तो हम आइडेंटिटी यूज करेंगे A into A inverse equals to I. तो चलिए यहाँ पे मैट्रिक्स ए लेते हैं। What is matrix A? One two minus two minus one three zero, फिर zero minus two one. Okay, into A inverse equals to identity matrix one zero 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 one zero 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 one. अब देखिए फ्रेंड्स, इस मैट्रिक्स को हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। इसे आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करने के लिए हमारा जो ट्रैवलिंग पाथ रहेगा इस प्रकार से रहेगा, पहले वन, फिर यहाँ पे जीरो और फिर यहाँ पे जीरो, ये फर्स्ट कॉलम होगा। ठीक है, तो यहाँ पे वन ऑलरेडी है, वन लाने की जरूरत नहीं। यहाँ पे जीरो लाना है तो हम R two plus R one लेते हैं। चेंज हमें are to में करना है और चेंज हम किस प्रकार से लेंगे, R two plus R one वाला। ओके, इसका मतलब देखिए अब हम क्या ले सकते हैं, ये first row as it is रहेगा वन टू माइनस टू। ये जो सेकंड रो है इन दोनों का सम लेना है, minus one plus one it will be zero, then three plus two it is five, okay, then zero minus two it is minus two. ठीक है ना, इस प्रकार से मिलेगा। इन दोनों का हमने सम लिया है। फिर यहाँ रहेगा zero minus two one into A inverse equals to, अब ये first row as it is one zero zero, second row zero plus one one, one plus zero one zero. देखिए zero plus one one, one plus zero one, zero plus zero zero, फिर यहाँ पे रहेगा जीरो जीरो वन। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमें चाहिए कितना, वन। देखिए ये हमने फर्स्ट कॉलम वन जीरो जीरो लाया, फिर इसके बाद यहाँ पे हमें वन लाना है, फिर इसके बाद यहाँ पे जीरो और फिर इसके बाद यहाँ पे जीरो लाना है। ठीक है ना, ये हमारा ट्रैवलिंग पाथ रहेगा। अब यहाँ पे हमें वन लाना है, मतलब सेकेंड रो में हमें वन चाहिए, तो इसके साथ यूज करना है हमें थर्ड रो। देखिए बहुत ही सिंपल ऑपरेशन, हम क्या करेंगे, R two plus two R three ऐसा ऑपरेशन लेते हैं, क्योंकि इसे अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर होगा, फाइव प्लस माइनस फोर मतलब फाइव माइनस फोर हमें वन मिलेगा। तो अब यहाँ पे फर्स्ट रो रहेगा one two minus two, second row zero, अब ये फाइव माइनस फोर हमारे पास वन रहेगा। इसे अगर टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस टू हो जाएगा, minus two plus two it will be zero, फिर ये रहेगा zero minus two one, okay, into A inverse equal to, ध्यान दीजिए यहाँ पे वन जीरो जीरो, सेकंड रो में चेंज करना है, किस प्रकार का चेंज, थर्ड रो को जीरो से मल्टीप्लाई करके ऐड करना है, इसे जीरो से मल्टीप्लाई किया जीरो मिलेगा, वन में ऐड किया तो वन रहेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया तो जीरो मिलेगा, वन में ऐड किया तो वन रहेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया तो टू मिलेगा, zero plus two it will be two, इस प्रकार से रहेगा। फिर ये रहेगा जीरो जीरो वन, ओके।
फिर इसके बाद हमें यहाँ पे ज़ीरो चाहिए, ठीक है। देखिए जब यहाँ, यहाँ आपको ज़ीरो लाना है तब इसके साथ थर्ड रो के साथ आपको सेकंड रो ही यूज़ करना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ अगर आप फर्स्ट रो यूज़ करोगे तो इधर के एलिमेंट डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो अब हमें आर थ्री में चेंज करना है और किस प्रकार का चेंज लेंगे हम, आर थ्री, ध्यान दीजिए R three plus two R two इस प्रकार से लेते हैं। ओके, साइमल्टेनियसली चेंज हम यहाँ पे भी कर सकते हैं, यहाँ पे हमें ज़ीरो चाहिए, ठीक है ना। तो आप दूसरा चेंज इस प्रकार से भी ले सकते हो, आर वन में चेंज लेना है तो किस प्रकार का चेंज लेना है, R one minus two R two, इस प्रकार के साइमल्टेनियसली दो चेंजेस हम लेते हैं। देखिए सेकंड रो तो हमारा एज इट इज रहेगा, उसमें हम चेंज नहीं कर रहे हैं। चेंज हम कहाँ पे कर रहे हैं, फर्स्ट और थर्ड रो में, ठीक है ना। यहाँ का भी second row as it is रहेगा वन वन टू। अब फर्स्ट रो का चेंज क्या होगा, देखिए क्या करना है हमें, इसे टू से मल्टीप्लाई करके, ये ऑपरेशन देखते हैं पहले, इसे टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से माइनस करना है। इसे टू से मल्टीप्लाई किया तो zero, one minus zero one, इसे टू से मल्टीप्लाई किया तो two, two minus two zero, इसे टू से मल्टीप्लाई किया तो जीरो ही रहेगा, minus two plus zero it will be minus two, ठीक है। फिर R three plus two R two लेना है हमें, एक बार इधर भी चेंज कर लेते हैं, R one minus two R two, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, वन में से माइनस किया तो माइनस वन मिलेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, जीरो में से माइनस किया तो माइनस टू रहेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, जीरो से माइनस किया तो यहाँ पे माइनस फोर रहेगा, ठीक है। अब उसी प्रकार का चेंज यहाँ पे लेना है। देखिए जीरो प्लस जीरो तो जीरो मिलेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, माइनस टू प्लस टू ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे इसे टू से मल्टीप्लाई किया, जीरो वन में ऐड किया तो वन ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसे टू से मल्टीप्लाई किया, जीरो में ऐड किया तो यहाँ पे टू रहेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, जीरो में ऐड किया तो टू रहेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया, वन में ऐड किया तो फाइव मिल जाएगा, two into two four, four plus one ये रहेगा यहाँ पे फाइव। तो इस प्रकार का चेंज हमें यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमें जाना पड़ता है इधर, यहाँ पे हमें वन लाना है, फिर यहाँ पे हमें ज़ीरो लाना है और फिर यहाँ पे हमें ज़ीरो लाना है। इस प्रकार से कंप्लीट होगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ऑलरेडी यहाँ पे वन है, वन लाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे ज़ीरो है, ज़ीरो लाने की ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पे आपको ज़ीरो लाना है और कंपलसरी आपको ऑपरेशन कौन सा यूज़ करना है, देखिए चेंज कहाँ पे करना है, फर्स्ट रो में, और किस प्रकार का चेंज करेंगे, R one plus two R three, बहुत ही सिंपल ऑपरेशन है। तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो वन ज़ीरो, फिर zero zero one, okay, into A inverse equals to, first row में ही चेंज हो रहा है, और किस प्रकार का चेंज, थर्ड रो को टू से मल्टीप्लाई करना है, two into two four, minus one plus four it will be three, इसे टू से मल्टीप्लाई किया फोर, माइनस टू प्लस फोर यहाँ पे टू मिलेगा, इसे टू से मल्टीप्लाई किया टेन, माइनस फोर प्लस टेन यहाँ पे सिक्स रहेगा, फिर यहाँ रहेगा वन वन टू और फिर यहाँ पे रहेगा टू टू फाइव, ठीक है ना। अब ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, therefore I into A inverse equal to, अब ये रहेगा three two six, okay, three two six one one two 2 2 5, 3 2 6 1 1 2 2 2 5। अब ये आई इंटू ए इनवर्स मतलब ये होगा ए इनवर्स इक्वल्स टू, देखिए ध्यान दीजिए, 3 2 6 1 1 2 2 2 5। अब ये हमारा इनवर्स सही है या नहीं हम चेक कर सकते हैं। इसके फर्स्ट रो से उसके फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, आंसर 1 मिलना चाहिए। 1 into three three, minus one into one minus one, okay. फिर 0 इंटू टू जीरो। देखिए 1 हमें फर्स्ट रो से, सॉरी फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करना है। 1 into three three, two into two two, three plus two five, minus two into two minus four, five minus four one मिल रहा है। अब सेकंड रो से सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, second row minus one three zero है, फिर सेकंड कॉलम 2 1 2 है, minus one into two minus two, three into one three, zero into two, देखिए यहाँ पे minus one into two minus two, three into one three, two into zero zero, minus two plus three plus zero, it will be one. अब थर्ड रो से थर्ड कॉलम को मल्टीप्लाई कीजिए, zero into six it will be zero, देखिए जीरो इंटू सिक्स क्या मिलेगा जीरो, फिर minus two into two it is minus four, फिर one into five it is five, zero minus four plus five it will be one. इसका आंसर हमें मिलेगा 1। तो इसका मतलब इसका फर्स्ट रो इसका फर्स्ट कॉलम प्रोडक्ट 1 मिल रहा है, यहाँ का सेकंड रो वहाँ का सेकंड कॉलम प्रोडक्ट 1 मिल रहा है, यहाँ का थर्ड रो वहाँ का थर्ड कॉलम प्रोडक्ट हमें 1 मिल रहा है। तो इसका मतलब हमारा आंसर सही है। तो एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके देखिए यहाँ पे हमने इस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड किया है। ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन हमें 4 मार्क्स के लिए पूछा गया है। अब देखिए फ्रेंड्स ये 4 मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से रहेगा। ये तो आपने यहाँ पे लिखा है ए इनवर्स एग्जिस्ट, यहाँ तक के पोर्शन को आपको 1 मार्क दिया जाएगा। फिर यहाँ पे जो आइडेंटिटी आपने लिखा है इसके लिए 1 मार्क रहेगा। और फिर ये लास्ट आंसर तक आप जब पहुँचते हो तो बीच में एक स्टेप्स को यहाँ पे 1 मार्क्स और लास्ट स्टेप, लास्ट का जो स्टेप है वहाँ का 1 मार्क, मतलब 1 1, फिर यहाँ पे बीच में 1 और लास्ट में यहाँ पे 1 रहेगा। तो इस प्रकार से 4 मार्क्स का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा। ठीक है, थोड़ा सा इसको टाइम लगता है सॉल्व करने के लिए, लेकिन आपको फुल्ली कॉन्सेंट्रेशन पूरा ध्यान रख के इसे सॉल्व करना है और प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है। देखिए elementary row transformation, elementary column transformation, row transformation use करते समय हम कॉलम को सेव करते चलते हैं, 1 0 0, फिर यहाँ पे 1, फिर यहाँ पे 0, फिर यहाँ पे 0, फिर यहाँ पे 1, फिर यहाँ पे 0, फिर यहाँ पे 0। इसी प्रकार से आपको चेंजेस करते जाना है। अगर इस प्रकार से आप चेंजेस करते जाओगे तो आपको देखिए बाकी के एलिमेंट कुछ भी यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं होंगे। तो ये ट्रैवलिंग पाथ रहेगा हमारा जब भी हमको एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके दिए हुए मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना रहता है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।